अभी स्टूडेंट इसके अंदर हम लोग नवंबर 2022 के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देखने वाले हैं। यहाँ पर नवंबर 2022 के जो भी आपको एमसीक्यू टाइप्स के क्वेश्चन पूछे गए थे विथ आंसर हम लोग देखने वाले हैं। इसके पहले भी हम लोगों ने 2023 के देखे, ठीक है, अभी नवंबर 2022 का देखने वाले हैं और जितने भी ईयर्स के हैं सब हम लोग यहाँ पर करने वाले हैं, यहाँ पर जितने भी ऑब्जेक्टिव पूछे गए हैं। और इससे पहले स्टूडेंट हम लोगों ने ट्रू फॉल्स भी देखा था, I hope आप लोगों ने वो सब देख लिया रहेगा। तो स्टूडेंट आपको पता है कि सबसे पहले कि आपको ऑब्जेक्टिव जो एग्जाम में होते हैं 20 मार्क्स के ऑब्जेक्टिव बहुत ही इंपॉर्टेंस होता है, इसके लिए आपको प्रीवियस ईयर्स के पेपर्स के ऑब्जेक्टिव कर लेने हैं। तो इस सीरीज के अंदर हम लोगों ने इसके पहले मैंने आपको ट्रू फॉल्स जितने भी सब करा दिया मैंने। अभी हम लोग फिलिंग द ब्लैंक्स कर रहे हैं, जिसके अंदर हम लोग अभी नवंबर 2022 का करने वाले हैं। और बाकी डिटेल के लिए आप लोग स्टूडेंट डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेक कर लेना, उसके अंदर आपको पूरा डिटेल मिल जाएगा। जैसे यहाँ पे लिखा है interest accrued but not due on the bank loan appear in the balance sheet under the head of, लिखा है कि इंटरेस्ट अक्रूड किया हम लोगों ने but due but not due on the bank loan appear in the balance sheet head. Balance sheet के हेड में कहाँ पे आ जाएगा, तो अदर करंट लाइबिलिटीज के अंदर आ जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पे लिखा है arrears of preference dividend is not paid in the internal reconstruction scheme. बोलता जो एरियर्स ऑफ प्रेफरेंस डिविडेंड रहता है उसको हम लोग पेमेंट नहीं करते हैं इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन में। यदि नहीं पेमेंट करेंगे तो उसकी, उसका क्या होगा, तो यहाँ पे एंट्री डेबिटेड कैपिटल रिडक्शन करेंगे, क्रेडिटेड कैपिटल रिडक्शन करेंगे, या नो एंट्री पास, कोई भी एंट्री पास नहीं करेंगे, या डेबिट करेंगे प्रेफरेंस शेयर्स कैपिटल। यदि हम लोगों ने एरियर्स ऑफ डिविडेंड को पेमेंट ही नहीं किया तो उसकी कोई भी एंट्री नहीं आती है, नो एंट्री अपीयर, उसका कोई भी एंट्री हम लोग पास नहीं करते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे लिखा है investment accounting is the gone. बोलता है इन्वेस्टमेंट अकाउंटिंग आता है कौन से हेड के अंदर आता है, ए एस थर्टीन के अंदर आता है। नेक्स्ट यहाँ पे लिखा है buy back of shares result. बोलता है बाय बैक ऑफ शेयर्स करने से क्या होता है, ऑप्शन है reduction in the share capital, increase in share capital, increase in goodwill, increase in general reserve. तो बाय बैक ऑफ शेयर्स क्या होता है, reduction in share capital reduce होता है यहाँ पर। नेक्स्ट देखते हैं, लिखा है one of the following not regarding the internal reconstruction. बोलता है जो नीचे दिया हुआ है इसमें से एक चीज इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन के अंदर नहीं होता है। तो क्या क्या ऑप्शन दिया है, no formation of new company, reduction of liabilities, reduction in capital, liquidation of company. तो यहाँ पर लिक्विडेशन ऑफ कंपनी नहीं होता है। One of the following not in regarding the internal reconstruction. Internal reconstruction में कोई भी कंपनी बंद नहीं होती है।
नेक्स्ट यहाँ पे दिया था क्वेश्चन नंबर सिक्स, विस्टल ब्लोइंग ये क्या है यहाँ पर, विस्टल टैरिफिंग क्लियर है या an act the involve the illegal activities है या नॉट रिपोर्टिंग इलीगल एक्टिविटीज। तो इसका राइट ऑप्शन आ जाएगा नॉट रिपोर्टिंग इलीगल एक्टिविटीज आ जाएगा। नेक्स्ट स्टूडेंट हम लोग देखते हैं C S R stand for, C S R का फुल फॉर्म क्या होता है यहाँ पर, तो हम लोग के ऑप्शन दिया था कोऑपरेटिव सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी है, कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी है, कॉमन सर्विस रिस्पॉन्सिबिलिटी है, कॉर्पोरेट सर्विस रिपोर्टिंग है। तो C S R stand for क्या होता है, कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी होता है। नेक्स्ट देखते हैं स्टूडेंट यहाँ पे क्या लिखा है, copyrights show in the company balance sheet head of, बोलता है कॉपीराइट जो रहता है वो बैलेंस शीट के कौन से हेड के अंदर शो होता है, तो इंटेंजिबल असेट्स के अंदर शो होता है, क्योंकि कॉपीराइट क्या होता है, इंटेंजिबल होता है। ऑप्शन हम लोग को दिया था अदर नॉन करंट असेट्स दिया था, इंटेंजिबल असेट्स है, इन्वेंट्रीज है, करंट एसेट, करंट इन्वेस्टमेंट है। बट हम लोग को पता है कि कॉपीराइट जो होता है वो शो होता है इंटेंजिबल असेट्स के अंदर शो होता है। नेक्स्ट यहाँ पर one of the following not a fix income investment, बोलता है इसमें से कौन सा फिक्स इनकम इन्वेस्टमेंट नहीं है। तो डिबेंचर पे फिक्स इनकम मिलता है, स्टेट गवर्नमेंट के बॉन्ड्स पे फिक्स इनकम मिलता है, सेंट्रल गवर्नमेंट के बॉन्ड्स पे फिक्स इनकम मिलता है। सिर्फ इक्विटी शेयर्स ऐसा है जिसके ऊपर फिक्स इनकम नहीं मिलता हम लोग को। नेक्स्ट यहाँ पर लिखा one of the following not as sources of buyback of shares, बोलता है जो दिया हुआ है इसमें से कोई एक ऐसा है जो सोर्सेस ऑफ बायबैक नहीं है, जैसे capital reduction reserve, profit and loss, capital reserve, statutory reserve. तो इसमें से बायबैक हम लोग किसमें से नहीं कर सकते हैं, कैपिटल रिजर्व में से हम लोग बायबैक नहीं कर सकते स्टूडेंट। तो यहाँ पर ये मिस्टेक है, ठीक है, कैपिटल रिजर्व में से हम लोग बायबैक नहीं कर सकते यहाँ पर। आगे लिखा है ex interest is a price of cum interest, ex interest and cum interest price are the price related to, ex interest cum interest किसके अंदर आता है, गुडविल के अंदर आता है या इक्विटी शेयर्स के अंदर आता है, प्रेफरेंस शेयर्स के अंदर आता है या डिबेंचर। तो एक्स इंटरेस्ट और कम इंटरेस्ट जो प्राइस है वो रिलेटेड किससे है, डिबेंचर से रिलेटेड से। आगे यहाँ पे लिखा है one of the following not a ethics of professional accounts, तो यहाँ पर क्या लिखा है, one of the following not a ethics of professional account. तो फ्रॉड हम लोग इथिक्स नहीं बोल सकते, फ्रॉड करना कोई इथिक्स का काम नहीं होता है।
तो स्टूडेंट अभी हम लोग ने इससे पहले कि जो भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन थे वो देख लिए 2022 के। तभी यहाँ पर हम लोग ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन लास्ट के फाइव ईयर्स के देख रहे हैं। इसके अंदर अभी हम लोग नवंबर 2019 का देखते हैं, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है। इसमें से एग्जाम में आने के चांसेस बहुत ज़्यादा रहता है। यदि आप लोग इतने भी ऑब्जेक्टिव करके जाओगे स्टूडेंट तो ईजिली आप पास हो सकते हो अच्छे मार्क्स से। तो यहाँ पे देखते हैं क्या क्या दिया हुआ है। लिखा है as per accounting standard 13 the cost of investment sold is to be calculated as per weightage average method से हम लोग कैलकुलेट करते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे दिया है the components of work work place ethics behaviour are, बोलता है जो कंपोनेंट्स होता है वर्क प्लेस पे इथिक्स बिहेवियर आर, वो क्या है, होनेस्टली है, लीगैलिटी है, डिस्क्लोजर है या ऑल ऑफ द अबव है। तो जो कंपोनेंट्स होते हैं वर्क प्लेस पे इथिक्स का वो क्या होता है, all of the, all of this होना, मतलब सबके सब होने चाहिए यहाँ पर। नेक्स्ट यहाँ पे लिखा है the carrying amounts of long term investment is the show at, बोलता है जो लॉन्ग टर्म की इन्वेस्टमेंट रहते हैं वो शो होता है किसके अंदर, कॉस्ट के अंदर, market value, face value, cost of market value, whichever lower. तो जो कॉस्ट रहते हैं वो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के वो किस पे शो होते हैं, कॉस्ट पे हम लोग को शो करना पड़ता है। नेक्स्ट यहाँ पे दिया है charging cost of family dinner is a company misappropriation assets है, फ्रॉडुलेंट रिपोर्टिंग है, इथिकल रिपोर्टिंग है, ऑल ऑफ दिस है। तो charges of cost of family dinner in the company क्या है, मिस अप्रोप्रिएशन ऑफ असेट्स है। नेक्स्ट यहाँ पे the amount not collected by share holder should be show as, क्या कौन से हेड के अंदर आएगा, करंट लायबिलिटीज के अंदर, कैपिटल रिजर्व के अंदर, शेयर कैपिटल या रिजर्व कैपिटल के अंदर। तो जो अमाउंट रहेगा the amount not collected by share holder वो शो होता है करंट लायबिलिटीज के अंदर शो होगा। नेक्स्ट है before the buyback all the share must be क्या होना चाहिए, पार्टली पेड अप रहना चाहिए, सब्सक्राइब रहना चाहिए, फॉरफिटेड या फुल्ली पेड अप। तो before buyback all shares क्या होना चाहिए, must be fully paid up होना चाहिए। नेक्स्ट यहाँ पे दिया है the ethical issue face by the accountant include, मतलब जो इथिकली इशू फेस होता है अकाउंटेंट की तरफ से वो क्या क्या होता है, accuracy, accountability, moral, all of this. तो इसका राइट ऑप्शन आ जाएगा। जो इथिकली इशू फेस होते हैं वो क्या रहता है यहाँ पर, सब के सब होते हैं। अकाउंटेंसी सॉरी एक्यूरेसी का भी प्रॉब्लम, प्रॉब्लम होता है, अकाउंटेबिलिटी का भी है, मोराल का, ऑल ऑफ दिस इसमें है। Payment of dividend is based on, बोलता है पेमेंट ऑफ डिविडेंड किसके बेस पे होता है, पेड अप कैपिटल के बेस पे होता है। नेक्स्ट यहाँ पे दिया है Schedule third of the company act 2013 require the profit and loss account to be prepare in horizontal form, vertical form और यहाँ पे कन्वेंट फॉर्म और कॉलम फॉर्म। तो जो वर्टिकल जो हम लोग का शेड्यूल थर्ड के हिसाब से हम लोग बैलेंस शीट बनाते हैं वो कैसा होता है स्टूडेंट? वर्टिकल फॉर्म में होता है। कैसा होता है? Vertical form. तो इसका राइट राइट आंसर आपका आ जाएगा vertical form. Interim dividend of the company can be declare by, interim dividend कौन डिक्लेयर करता है कंपनी का? तो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर डिक्लेयर करता है। तो इसका राइट ऑप्शन आ जाएगा बोर्ड ऑफ डायरेक्टर। और भी ऑप्शन में आपको शेयर होल्डर, मैनेजिंग डायरेक्टर से भी दिया है, बट ये लोग डिक्लेयर नहीं करते हैं। इंटेरियम डिविडेंड जो रहता है कंपनी का वो डिक्लेयर करता है बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स। लिखा the scheme of internal reconstruction is required sanction. तो जो स्कीम रहता है रिकंस्ट्रक्शन का वो किससे मंजूरी चाहिए? शेयर होल्डर से, आर्टिकल्स ऑफ एसोसिएशन कोर्ट में। तो आपको इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन करना है तो आपको सब जगह से ये चाहिए रहता है, मतलब शेयर होल्डर से भी परमिशन चाहिए, आर्टिकल्स ऑफ एसोसिएशन कोर्ट, मतलब इसका राइट ऑप्शन आ जाएगा ऑल ऑफ दिस। लिखा कि Z limited has a eight thousand equity share, hundred is fully paid up, each shares subscribe and sub divide equity share of ten each, number of shares after sub divide. तो पहले कितना था? एट थाउजेंड था, बट एक शेयर हंड्रेड का था। तो अभी हंड्रेड को यदि हम लोग डिवाइड कर देते टेन से, तो मतलब एक शेयर के बदले में दस शेयर मिलेगा, तो eight thousand into ten sub divide करने पे शेयर्स बढ़ जाते हैं, तो अभी कितने एट्टी थाउजेंड शेयर्स हो जाएंगे। और स्टूडेंट मैं।